नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। लोगों ने दिल खोलकर नए साल का किया स्वागत। Bihar में नशे के कारोबार पर होगी सख्ती। Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में मिले छह नए Corona मरीज। खेसारी लाल ने ऋषभ पंत के जल्द स्वस्थ होने की कामना की। BCCI ने तीनों फॉर्मेट में 2022 के सर्वश्रेष्ठ भारतीय खिलाड़ियों के नाम किए जारी। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। लोगों ने दिल खोलकर नए साल का किया स्वागत। भारत में नए साल की शुरुआत हो चुकी है। दिल्ली, मुंबई, बेंगलुरु और पटना समेत तमाम शहरों में जश्न का माहौल है। वहीं इस बार नए साल की शुरुआत वीकेंड से हो रही है। ऐसे में पटना के मंदिरों में खूब भीड़ उमड़ने की संभावना है। वहीं इस बार भी शहर के पार्कों में टिकट के दाम आम दिनों के मुकाबले ज्यादा रहे। लोगों की मॉनिटरिंग के लिए ऑन ड्यूटी स्टाफ के साथ ही सीसीटीवी से भी नजर रखी गई है। इस बार नया साल रविवार को पड़ रहा है, जिस वजह से पटना के विभिन्न पार्कों में लोगों की भीड़ देखने को मिली। बेशकीमती मूर्तियां चुराने वाला इंटरनेशनल गैंग Bihar में सक्रिय। इन दिनों Bihar में भगवान की बेशकीमती मूर्तियां चोरों के निशाने पर है। इस कड़ी में चोरी का नया मामला पटना के विक्रम प्रखंड स्थित दतियाना गांव का है, जहां 25 दिसंबर की रात को 100 साल पुरानी भगवान विष्णु की प्रतिमा को चोरी कर ली गई थी। इसके साथ ही सीतामढ़ी के पिपरा विशनपुर गांव में 28 दिसंबर की रात 300 साल पुरानी अष्ट धातु की भगवान श्री राम, माता जानकी, लक्ष्मण लाल जी की मूर्ति के अलावा 10 छोटी मूर्तियां चोरी कर ली गई थी। इसके अलावा भी जिन स्थानों पर चोरी की गई है उसमें दरभंगा के हरिद्वार गांव स्थित प्राचीन शिव मंदिर, समस्तीपुर के मुस्तापुर स्थित राम जानकी मंदिर भी शामिल है। इन मूर्तियों की चोरी कर चोर अंतर्राष्ट्रीय बाजार में बेच रहे हैं। बता दें कि मंदिरों में सुरक्षा कोई पुख्ता इंतजाम नहीं किया गया है और यही वजह है कि चोर बड़ी ही आसानी से मंदिरों से मूर्तियां को गायब करने में कामयाब हो जाते हैं। Bihar में नशे के कारोबार पर होगी सख्ती। राज्य में होम्योपैथिक दवाई में इस्तेमाल होने वाले स्प्रिट के अवैध उपयोग को लेकर राज्य सरकार काफी सख्त हो गया है। उत्पाद आयुक्त के सचिव रेणु कुमार सिन्हा के द्वारा जारी किए गए गाइडलाइन के अनुसार सरकार के द्वारा यह निर्णय लिया गया है कि अब सभी जिम्मेवार अधिकारियों के द्वारा होम्योपैथिक डॉक्टरों पर निगरानी रखी जाएगी। इसके साथ ही नए नियम के अनुसार अब मद्य निषेध विभाग में spirit, silent spirit, cough syrup या किसी भी ऐसे सामान का परिवहन करने वाले वाहनों को 15 जनवरी तक निबंधन कराना अनिवार्य कर दिया गया है। नए साल पर हेल्थ हब बनेगा राजधानी पटना। नए साल पर Bihar की राजधानी पटना हेल्थ हब बनने के लिए तैयार हो गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पटना के आईजीआईएमएस और पीएमसीएच अस्पताल में नई सुविधाएं बहाल की जा रही है। इन सुविधाओं के तहत पीएमसीएच में हार्ट के मरीजों के लिए कैथ लैब की सुविधा दी जाएगी। इसके अलावा टाटा बोर्ड में 20 फीट की आईसीयू, गायनोकोलॉजी विभाग में ओटी आदि का निर्माण किया जा रहा है। इसके साथ ही आईजीआईएमएस में इस साल मरीजों को 700 बेड की सुविधा दी जाएगी। इसके अलावा एक हजार दो सौ पचास बेड का एक अलग अस्पताल भवन प्रधानमंत्री सहायता योजना के तहत बनाया जा रहा है, जिसका निर्माण अगले दो सालों में पूरा कर लिया जाएगा। Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में मिले छह नए Corona मरीज। Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में संतावन हजार छह Corona जांच किए गए, जिसमें छह नए केस सामने आए हैं। नए संक्रमितों में गया के दो मरीज, मुजफ्फरपुर के दो, पटना के एक और दरभंगा के एक मरीज शामिल हैं, जिनका फिलहाल इलाज चल रहा है। जिसके बाद प्रदेश में एक्टिव केस की कुल संख्या तेईस से बढ़कर सत्ताईस हो गई है। बता दें कि Bihar में Corona मरीजों की रिकवरी प्रतिशत अंठानवे दशमलव पाँच पाँच दो प्रतिशत है। इस बात की जानकारी Bihar स्वास्थ्य विभाग के द्वारा ट्वीट शेयर कर दी गई है। हिमालय से Bhagalpur पहुंचा यह अजूबा पक्षी। हिमालय क्षेत्र में बर्फबारी से परेशान होकर पक्षियों का गंगा तटों के आसपास आने का सिलसिला जारी है। विक्रमशिला गंगेटिक डॉल्फिन सेंचुरी में इन दिनों कॉमन केस्ट्रेल बहुतायत मात्रा में दिख रहा है। भारतीय वन्यजीव संस्थान के गंगा प्रहरी स्पेयर हेड दीपक कुमार के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार यह पक्षी पराबैंगनी किरणों को देख सकता है, जिसकी मदद से ही यह अपने शिकार का अनुमान लगाते हैं और उन पर हमला करते हैं। इस पक्षी को देखने के लिए जयप्रकाश उद्यान में लोग दूर दूर जगहों से पहुंच रहे हैं। Bodh Gaya स्थित चाइनीज बौद्ध मठ में Ladakh के कुछ इलाके को बताया चीनी क्षेत्र का हिस्सा। Bodh Gaya स्थित चाइनीज मठ में लगाए गए एक नक्शे में Ladakh के कुछ क्षेत्र को चीनी क्षेत्र का हिस्सा बताया गया है। दरअसल बौद्ध मठ के स्वागत कक्ष में चीन का एक नक्शा लगा है, जिसमें वैसे क्षेत्र को भी दर्शाया गया है जो Ladakh का हिस्सा है और चीन के द्वारा उक्त क्षेत्र पर जबरन कब्जा कर लिया गया है। हालांकि इस संबंध में बौद्ध मठ से जुड़े कोई भी कर्मचारी कुछ भी बताने से परहेज करते नजर आ रहे हैं और साथ ही इस बौद्ध मठ के संचालन में चीन सरकार की किसी तरह की भागीदारी से भी इनकार किया जा रहा है। खेसारी लाल ने ऋषभ पंत के जल्द स्वस्थ होने की कामना की। भारतीय क्रिकेट टीम के स्टार बल्लेबाज ऋषभ पंत 30 दिसंबर की सुबह करीब 5 बजे रुड़की में कार हादसे के शिकार हो गए थे, जिसके बाद सभी के द्वारा उनके जल्द स्वस्थ होने की कामना की गई। इसी बीच भोजपुरी के सुपरस्टार खेसारी लाल यादव ने भी ट्वीट शेयर करते हुए ऋषभ पंत के जल्द स्वस्थ होने की कामना की है। उन्होंने लिखा, भाई ऋषभ पंत के जल्द स्वास्थ्य लाभ की प्रार्थना है, सब ठीक होगा भाई। हालांकि अब ऋषभ पंत हायर सेंटर देहरादून के मैक्स अस्पताल में भर्ती हैं। नए साल के बीच दिल्ली में भूकंप के झटके। रविवार की देर रात करीब एक उन्नीस बजे देश की राजधानी दिल्ली में new year के जश्न के बीच भूकंप के झटके महसूस किए गए। बता दें कि रिक्टर स्केल के अनुसार भूकंप की तीव्रता तीन दशमलव आठ रही। नेशनल सेंटर फॉर सिस्मोलॉजी के मुताबिक भूकंप का केंद्र हरियाणा के झज्जर में सतह से पांच किलोमीटर नीचे थी। हालांकि किसी तरह के नुकसान की खबर नहीं है। इससे पहले बारह नवंबर को दिल्ली एनसीआर में पांच दशमलव चार की तीव्रता के भूकंप से झटके महसूस किए गए थे। मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री ने दी नए साल की बधाई। आज से नए साल की शुरुआत हो रही है और ऐसे में नए साल के मौके पर Bihar के मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री ने लोगों को बधाई दी। उन्होंने आशा व्यक्त किया है कि इस नए वर्ष में प्रेम सद्भाव की दीप को जलाए जाएंगे, खुशी और कामयाबी से भरे समाज, राज्य व देश का निर्माण किया जाएगा। देश और राज्य प्रगति और विकास की ऊंचाई को छुएगा। इसके साथ ही राजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद, पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी, वन एवं पर्यावरण मंत्री तेज प्रताप यादव, राज्यसभा सांसद मीसा भारती ने भी राज्यवासियों को नववर्ष की बधाई एवं शुभकामनाएं दी।
जेपी नड्डा के Bihar यात्रा पर nitish kumar का सामने आया बयान। तीन जनवरी से बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा Bihar यात्रा पर हैं। यात्रा को लेकर nitish kumar ने बीजेपी पर निशाना साधते हुए कहा है कि उन्हें जो करना है वह करे, उससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। उनका अपनी पार्टी का काम है, इसलिए वह Bihar आ रहे हैं, उससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। उन्होंने कहा कि बीजेपी को हमारी यात्रा के बारे में पहले ही पता था और यही वजह है कि वह देखा देखी में Bihar दौरे पर आ रहे हैं। सुशील मोदी का nitish kumar पर तंज। बीजेपी सांसद sushil kumar मोदी ने मुख्यमंत्री nitish kumar पर तंज कसते हुए कहा कि nitish kumar ने विपक्षी एकता का जो गुब्बारा उड़ाया था वह फुस हो चुका है। ममता बनर्जी, केसीआर, केजरीवाल सब ने हाथ खींच लिए हैं। अखिलेश यादव, मायावती, जयंत चौधरी, राहुल गांधी की यात्रा में शामिल होने से साफ साफ इनकार कर दिया गया है। केजरीवाल किसी दल से गठबंधन या तालमेल करने को तैयार नहीं है। nitish kumar ने स्वयं को पीएम प्रोजेक्ट करने वाले नारे लगवाए और Bihar की तरह देश का नेतृत्व करने के इरादे जाहिर करने वाले होर्डिंग तक लगवाए, लेकिन अब वह कह रहे हैं कि वे इस स्पर्धा में शामिल नहीं है। उन्होंने कहा कि nitish kumar को कोई भी स्वीकार नहीं करेगा। बीजेपी चाहती है कि दो हज़ार चौबीस के संसदीय चुनाव में राहुल गांधी और नरेंद्र मोदी के बीच सीधा साधा मुकाबला हो। नीतीश Tejashwi से ज्यादा धनवान उनके मंत्री। साल 2022 के आखिरी दिन शनिवार की शाम को सरकारी वेबसाइट पर मुख्यमंत्री समेत सरकार के सभी मंत्रियों की संपत्ति की जानकारी अपलोड की गई। राजद कोटे के मंत्री जदयू कोटे के मंत्रियों पर ज्यादा भारी नजर आए। राजद कोटे के चार से अधिक मंत्री करोड़पति है। अचल संपत्ति के मामले में उप मुख्यमंत्री Tejashwi यादव भी करोड़ों के मालिक है। हालांकि सरकार के मुखिया nitish kumar के पास नगद केवल अट्ठाईस हजार एक सौ पैंतीस रुपए है और दिल्ली के द्वारिका में एक फ्लैट है। वहीं Tejashwi यादव के पास नगद पचहत्तर हजार है, जबकि उनकी पत्नी के पास सवा लाख रुपए है। चल और अचल संपत्ति की तुलना में अपनी पत्नी की तुलना में वे ज्यादा धनवान हैं। BCCI ने तीनों फॉर्मेट में 2022 के सर्वश्रेष्ठ भारतीय खिलाड़ियों के नाम किए जारी। बीते दिन शनिवार को भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के द्वारा 2022 में खेल के तीनों प्रारूप में टीम इंडिया का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ियों के नाम जारी कर दिए गए हैं। BCCI के अनुसार विकेटकीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत और तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह टेस्ट क्रिकेट में भारत के लिए सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ी थे। इसके साथ ही वनडे प्रारूप में सुरेश अय्यर को सर्वश्रेष्ठ बल्लेबाज जबकि मोहम्मद सिराज को सर्वश्रेष्ठ गेंदबाज घोषित किया गया। इसी बीच सूर्य कुमार यादव को टी ट्वेंटी विश्व कप के प्रारूप में सर्वश्रेष्ठ बल्लेबाज घोषित किया गया। वहीं भुवनेश्वर कुमार को सर्वश्रेष्ठ गेंदबाज करार दिया गया। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी रविवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए, जिसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव चार छह रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव दो चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव शून्य नौ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात नौ रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव आठ दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार नौ रुपए प्रति लीटर है। Bhagalpur में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो आठ रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ नौ रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव।
तीन छह रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य आठ रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव छह दो रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव दो पांच रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है नुन्नू गोलू कुमार, नरेश दास, कन्हैया कुमार, पिक्कू प्रदीप, मोनू कुमार, मृत्युंजय कुमार, सदुल्लाह पलवी, कुश कुमार यादव, पवन कुमार, अमर आजाद, रविशंकर, सुरेंद्र कुमार, मोहम्मद नौशद राजा, बाबूलाल मरांडी, प्रेमकांत गौतम। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, वंदे भारत एक्सप्रेस Bihar से होकर गुजर रही है तो यह Bihar के लिए कितने फक्र की बात है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।